नमस्कार, स्वागत है आपका Voice of Transport में। RFID यानी रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन एक Tag जिसे लगवाना है आप सभी Commercial vehicles पर जो दिल्ली में एंट्री करेंगी। इस संबंध में अब कुछ एसोसिएशंस ने कैंप लगाने भी चालू कर दिए हैं। आज हम हैं दिल्ली गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के ऑफिस में। हमारे साथ प्रेसिडेंट परमीत सिंह गोल्डी जी मौजूद हैं। आइए बात करते हैं कि इस कैंप में अभी तक इस एसोसिएशन ने कितने वाहनों पर Tag लगा दिया है और किस तरह की प्रॉब्लम्स आ रही हैं। सर स्वागत है आपका।
धन्यवाद ब्रजेश जी।
अभी ये एसोसिएशन ने सबसे पहले जो कैंप में जब आपने लगाया, कितनी गाड़ियां लग चुकी हैं और डॉक्यूमेंटेशन के बारे में जरा एक बार आप जो हमारे श्रोताओं को बताएं।
देखिए, मैं तो आपको सबसे पहले इसमें ये बताना चाहूँगा कि ये जो RFID Tag था, ये पंद्रह सोलह अगस्त रात से, मध्य रात्रि से लगने जा रहा था। तो इसके लिए हमने सबसे पहले ईपीसीए में लेटर डाले और साउथ एमसीडी में लेटर डाला कि जो आप एकदम ये कर रहे हैं, अभी तो ट्रांसपोर्टर प्रिपेयर नहीं है। एक बड़ी तादाद में ट्रांसपोर्टरों को RFID Tag इशू नहीं किए गए, पर इन्होंने उसको देखते हुए हमें समय जो दिया वो भी काफ़ी कम दिया। इसको 16 तारीख से सिर्फ 23 तारीख तक बढ़ाया गया। पर उसके बाद हमने इसमें थोड़ी पहल, हमने पहल की, पहल करके हमने एम ई पी डेवलप डेवलपर्स जो इनके जो इन्होंने ऑथोराइज़ किए हुए हैं RFID Tag इशू करने के लिए, उनसे बातचीत करके अपने ऑफिस में हमने कैंप लगवाया। लगभग चार पाँच हज़ार गाड़ियों के हमारे साथ पेपर अपडेट हुए। पर उसमें दिक्कत ये आ रही है कि अब जैसे इन्होंने हमें हमने ये कैंप लगाया, पर एक तो थोड़ा नेट स्लो है, एक साइट साइट बहुत हैवी चल रही है, एसडीएमसी की जो साइट है ये काफ़ी हैवी चल रही है।
उनका एस डी एम, ओके, हाँ।
और सबसे बड़ी जो हमें इसमें अभी जो हमने जो इशू कुछ अभी इशू काफ़ी तादाद में नहीं हो पाए। अभी इनकी मोबाइल वैन्स भी हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, जैसे हमारे ट्रांसपोर्टर्स हैं, किसी की 400 गाड़ी है, किसी की 500 गाड़ी है, उनको भी मोबाइल वैन्स प्रोवाइड करवा के और उनको किसी तरीके पेपर्स अपडेट किए जाएँ। पर अब हमने इसमें लगवाने की बात छोड़िए, अभी तो जो इशू है वो ही नहीं हो रहे। अभी अगर 4000 गाड़ी के पेपर हैं तो इसमें से सिर्फ 300-400 गाड़ियों के पेपर अभी तक Tag बन पा रहे हैं। फिर Tag बनने के बाद हमारे जो ट्रांसपोर्टर्स हैं या फ्लीट ओनर हैं या हमारे ट्रक मालिक हैं, उनको Tag हम दे नहीं पा रहे। उसमें इन्होंने एक प्रावधान रखा हुआ है, इन्होंने एक प्रॉब्लम हमें जो अभी सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसके लिए अभी कल ही हमने कल 21 तारीख को ही हमने ईपीसीए में भी हमने लेटर डाला, उसके बाद उनका वहाँ से हमें रिस्पांस आया, एसडीएमसी से भी हमारी बात हुई, उसमें भी हमने उनको ये बताया कि ये जो प्रतिक्रिया आपकी जो, क्योंकि इसके अंदर जैसे पेपर अपलोड करते हैं, उसके बाद इन्होंने एक प्रोविज़न रख दिया है कि गाड़ी की फ़ोटो भी अपलोड की जाए। ये एक बहुत बड़ी फ्लॉ है एक तरह का। ये वो चाहते हैं, मेरी इसके बारे में अपना इनके जो सुनीता नारायण जी हैं उनसे भी बात हुई, उनको भी मैंने इसमें संपर्क किया, उनसे भी मेरी बातचीत हुई।
क्या रीज़न क्या बताया इसके?
वो चाहते हैं कि 10 साल पुरानी गाड़ियां दिल्ली में एंटर ना करें।
पर मैं वैसे बताना चाहूँगा कि इस समय काफ़ी तादाद में 10 साल पुरानी गाड़ियाँ दिल्ली में एंटर वैसे ही नहीं होती, वो आती नहीं है। जब से केएमपी बना है वैसे भी बाहर बाहर से गाड़ियाँ काफ़ी जा रही हैं, क्योंकि ट्रैफिक पुलिस भी इसमें काफ़ी सुचारू रूप से देख रही है। और मतलब कि और वैसे भी अगर डर है दिल्ली में जिस हिसाब से सख्ताई बढ़ती जा रही है ट्रैफिक पुलिस की, एक हमारे ट्रांसपोर्ट गाड़ी मालिकों में भी एक डर पैदा हो रखा है कि नहीं यार मैं पकड़ा जाऊंगा तो फंस जाऊंगा।
लेकिन सर ये फोटो का दस साल पुरानी गाड़ी से कैसे पहचान होगी?
ये हमें खुद नहीं समझ आ रहा जी। ये एक बड़ा किसी किस तरीके से इन्होंने सोचा, चलिए वो अगर इन्होंने सोचा है पर उसकी वजह से ये एक समस्या बन गई है Tag इशू करने के लिए। वो
तो क्या क्या लगता है 23 तारीख तक जो भी मियाद रखी गई है ये फाइनल हो पाएगा?
भाई साहब किसी हालत में नहीं फाइनल हो सकता।
यानी जुर्माने तय हैं।
कारण देखिए, कारण ये है कि अब इन्होंने सारी Commercial vehicle ले ली है, केवल ट्रक नहीं, कैब कैब भी हैं, बसेस भी हैं, सारी चीज़ें इन्होंने ले ली एक साथ। ये कम से कम 20 से 25 लाख गाड़ियां हैं और मेरे हिसाब से अभी तक पूरी दिल्ली में अगर हम मिलाएं तो 2 लाख गाड़ियों को भी नहीं इशू किया, एक बार लाख डेढ़ लाख गाड़ियां मुश्किल से भी नहीं हो रही पूरी। तो हम यही नहीं समझ आ रही है किस तरीके से इसको कर रहे हैं। अब हम इनको यही बात रखना चाह रहे हैं कि अगर आप ये फोटो का प्रावधान हटा दें, कारण क्योंकि दिक्कत है, ये कहते हैं गाड़ी मौजूद होनी चाहिए तभी हम आपको वो Tag हैंड ओवर करेंगे। हम कह रहे हैं कि एक गाड़ी का मालिक कोई 50 गाड़ी का है, कोई 100 गाड़ी का है, कोई 10 गाड़ी का है, किसी की हिंदुस्तान इतना बड़ा है, किसी की कन्याकुमारी में, किसी कहीं है, वो कब आएगी गाड़ी आपके पास इसको इशू करवाने है, वो उसकी फोटो आप एक एक फ्लीट ओनर है, आप उसका बंच लीजिए, उसके पेपर डॉक्यूमेंट वो दे रहा है आपको, आप Tag इशू कीजिए और दे दीजिए।
तो तारीख से आपने तेईस रखी है।
जब गाड़ी ऑटोमेटिक, जब गाड़ी वैसे भी जब गाड़ी टोल पे पहुंचेगी बिना Tag के अंदर नहीं आएगी, मालिक अपने आप ही अपनी गाड़ी को Tag हैंड ओवर करके उसको अंदर लगवा के आएगा। तो मेरे हिसाब से गलती होने का सवाल इसमें कोई नहीं है, बस ये एक सिर्फ प्रतिक्रिया को एक, एक कंफ्यूजन सा क्रिएट हो गया सबके बीच में, और एक मतलब कि इसके कारण काफ़ी मतलब कि बड़ी तादाद में हमारे भाइयों को Tag नहीं उपलब्ध हो पा रहे।
अच्छा गोल्डी जी, एक सवाल यहाँ पर मैं पूछ चाहूँगा प्रशासन की तरफ से कि उनका कहना है कि हाँ ये ऑर्डर आज का नहीं है, तीन चार महीने पहले हमने बता दिया था, तो वाहन मालिकों ने क्यों नहीं लगवाया, कि एकदम से लास्ट डेट का इंतज़ार क्यों किया गया?
जी। देखिए, 3-4 महीने पहले अगर ये था, मैं इसमें कहूँगा इसमें कहीं पे भी ग्राउंड लेवल पे जो आज पिछले 3-4 दिनों से हम लोग कर रहे हैं, कहीं पे ग्राउंड लेवल पे हमारे भाई कहीं पे भी हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं थी कि आप इसको किसी तरीके से, या हमें कहीं पे गाइडेंस ही नहीं दी। ये तो जिस तरीके से ये प्रेशर पड़ रहा है, अब डेटें नज़दीक आ रही हैं तो ये प्रेशर सरकार पे पड़ रहा है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन पे पड़ रहा है, वो हम पे डाल रहे हैं ज़बरदस्ती इसको प्रेशर को कि आप इसको करिए करिए। तो तब जाके अब ये अवेयरनेस वो आके हमें क्रिएट कर रहे हैं कि आप पता करिए ऐसे ऐसे है। तो ये अगर इनको ग्राउंड लेवल पे पहले आके हमसे बात करते, हमें ग्राउंड लेवल पे आके ढंग से हमें एक तरीके से हमें कहते कि इसको ऐसे की, तो हम क्यों जो कैंप हम आज लगा रहे हैं यहाँ से 3 महीने पहले से ही चालू कर देते इन चीज़ों को।
ये चीज़ अभी क्या स्थिति लग रही है RFID के चक्कर में, 23 तारीख तक क्या संभावना है?
भाई साहब हमारा तो ये कहना है कि RFID Tag के लिए वैसे तो हम चाहते हैं कि इसको किसी तरीके से या तो आगे किया जाए, अगर आगे नहीं करना चाहते तो इसमें जो ये इन्होंने एक कंपल्शन या जो एक कर दिया कि नहीं ये फ़ोटो, ये सिस्टम को हटा दें, क्योंकि अगर गाड़ियाँ पूरे हिंदुस्तान से आके तेरह टोल प्लाजों पे खड़ी हो जाएंगी, खड़ी होके हर ड्राइवर अपनी अपनी फ़ोटो कराएगा, तो ये एक बहुत बड़ी टोल प्लाजा पे बड़ा एक मतलब कि एक शांतिपूर्वक काम करने का माहौल, वातावरण खराब होगा। क्योंकि एक ड्राइवर पहले ही कोई आठ आठ दस दस दिन बाद गाड़ी चला के आ रहा है, फिर वहाँ पे उसको लंबी कतारों में खड़ा होना पड़ेगा, वो वैसे वैसे इतना परेशान है, वहाँ पे खड़ा होकर उसको खाने की दिक्कत है और नहाने की दिक्कत है, वहाँ पे लंबी कतारें लग जाएंगी। और ये हम चाह रहे हैं, हम इनको रास्ता दे रहे हैं कि ये आसान रास्ता है, हम हमारे पास फ्लीट ओनर है, हमारे पास गाड़ी के मालिक हैं, वो हमारे पास आ रहे हैं, हम उनको आप चाहते हैं वो Tag इशू 500 Tag एक मालिक को अगर आप इशू करके दे देते हैं, उसकी जिम्मेवारी अपने आप गाड़ी पे अपने आप लगवाएगा, वो क्यों गलत काम करेगा? जब एक अपनी इच्छा अनुसार आके आपसे Tag लेना चाह रहा है तो वो कोई गलत काम करने के लिए नहीं रहा। अब, अब पर आपने एक नजरिया बना लिया है कि ट्रांसपोर्टर हमेशा गलत है, ट्रांसपोर्टर कभी गलत नहीं है, ट्रांसपोर्टर हमारे हिंदुस्तान की रीढ़ की हड्डी है। और आप अच्छे से जानते हैं कि अगर ये ट्रांसपोर्ट व्यवसाय एक बार रुक जाए तो पूरे हिंदुस्तान में हाहाकार मच जाता है। तो हम नहीं चाहते, हम तो यही चाहते हैं कि इसको हमारी भी सुनवाई करें, हम भी इस देश के नागरिक हैं। और वैसे भी RFID Tag और फास्टैग एक, एक ही चीज़ है। ये सिर्फ एक दिल्ली में इन्होंने 10 साल की गाड़ी को एक बैन करने के लिए इस चीज़ को अलग किया। वैसे अगर फास्टैग और RFID is one and same, इसमें कोई टेक्नोलॉजी में फ़र्क नहीं है, ये चाहते तो उसमें भी कर सकते थे, पर इन्होंने सिर्फ इसको एक बनाने के लिए अलग अपना एक आइडेंटिटी देने के लिए एसडीएमसी का लोगो लगा के इन्होंने उसको अलग किया। वो हम पे ढाई सौ रुपये की गाज दो सौ चालीस रुपये की अलग गिर गई, हम उसमें भी सह रहे हैं। वैसे ही ट्रांसपोर्ट व्यवसाय हमारा दिन ब दिन बैठता जा रहा है, गाड़ी मालिकों की गाड़ियाँ बिकती जा रही हैं, साठ गाड़ी का मालिक पंद्रह गाड़ी पे आता जा रहा है। तो हमें तो यही नहीं समझ आ रही इनको फिर भी किस बात का डर है। ये मैं आपसे कहना चाहूँगा, इसमें ये चीज़ों का ध्यान रखकर हमारी फिर अपील है कि ये जो प्रावधान इसको हटाएं और ईजी करें, हम लोग अपना व्यापार ढंग से कर सकें, डर के माहौल में ना कर सकें।
चलिए, व्यापार ढंग से कर सकें, डर डर से ना कर सकें, बात यहाँ पर कही है परवीन सिंह गोल्डी ने। और सीधी सी बात है कि अगर आपको 10 साल पुरानी गाड़ियों को देखना है तो फोटो का रीज़न जो सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है, इस पर सरकार को ज़रूर कुछ सोचना चाहिए कि या फिर अपडेट बढ़ाना बढ़ाएगी सरकार, ये संभावना कम है क्योंकि जो नोटिफिकेशन आया उस पर साफ लिखा था फाइनल चांस। अब अगर फाइनल चांस है तो किस तरह से स्थितियां खराब होती जाएंगी वो देखने वाली बात होगी। हम फिर हाजिर होंगे किसी नए मुद्दे पर, जब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।